Good morning all of you. पिछले लेक्चर में हम लोग पढ़े थे कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ मिल्क के बारे में। In general of milk divided in four classes, ये भी हम बता चुके हैं, चार क्लास में डिवाइड किया गया था। और अभी मिल्क के में बचा हुआ है कुछ मैटर, वो हम आज डिस्कस करने चल रहे हैं। तो आज हम बात करते हैं average composition of milk of various mammals. इसमें मतलब विभिन्न एनिमल्स जो प्रजाति हैं एनिमल्स की, उनमें कितना वाटर परसेंट पाया जाता है, फैट परसेंट पाया जाता है, लैक्टोज और प्रोटीन, एस, टी एस और एस एन एफ का क्या परसेंटेज है, वो हम रेशियो यहाँ पे टेबल के माध्यम से दिए हुए हैं। जैसे पहला आपका काऊ हो गया। काऊ में वाटर परसेंट जो है 86.8% पाया जाता है और फैट जो है 4.6% पाया जाता है और लैक्टोज 4.7%, प्रोटीन 3.2, एस 0.7, टी एस 13.2। अब एस 0.7 जो है इसको हम 0.70 भी कह सकते हैं, तो 0.7%। अब हम बात करते हैं बफेलो में। बफेलो मीन्स भैंस। भैंस में वाटर 83.8% पाया जाता है, फैट परसेंट 7.1%, लैक्टोज 4.8%, प्रोटीन 3.7%, एस 0.7, टी एस 16.3, एस एन एफ 9.2। अब थर्ड आता है आपका वोमेन। वोमेन महिला। महिलाओं में वाटर परसेंटेज दूध में 87.6%, फैट 4.3%, लैक्टोज 6.4%, प्रोटीन 1.5%, एस 0.2%, टी एस 12.4%, एस एन एफ 8% पाया जाता है। अगला आता है गोट, बकरी। बकरी के दूध में 86.9% वाटर पाया जाता है और 4.4% फैट, 4.6% लैक्टोज, 3.7% प्रोटीन, 0.8% एस, 13.1% टी एस, 9.1% एस एन एफ पाया जाता है। S N F means solids not fat. अगला आता है सीप, भेड़ में। भेड़ के दूध में वाटर परसेंटेज 81.5%, फैट 8.6%, लैक्टेज लैक्टोज 4.6%, प्रोटीन 4.6%, एस 0.7%, टी एस 18.5%, एस एन एफ 9.9%।
अगला है मेयर, घोड़ी। घोड़ी में वाटर नब्बे दशमलव one percent, fat one point seven percent, lactose five point seven percent, protein two point two percent, S zero point three percent, T S nine point nine percent, S N F eight point two percent पाया जाता है। नेक्स्ट है एस। गधी में के दूध में वाटर परसेंटेज जो है वो बहुत ज़्यादा मात्रा होती है, ninety one point six percent, fat zero point six percent. Fat जो है यहाँ पे आप देख रहे हैं कम होता है, zero point six percent. Lactose six point one percent, मतलब लैक्टोज मीन्स मीठा, दूध में जो मीठा उत्पन्न होता है, जो मीठापन होता है वो लैक्टोज के कारण होता है। तो गधी का दूध जो है वो ज़्यादा मीठा होता है क्योंकि लैक्टोज की मात्रा यहाँ पे आप देख रहे हैं सिक्स पॉइंट वन परसेंट होता है। और protein one point four percent, S zero point three percent, T S eight point four percent, S N F seven point eight percent. Next है कैमल, ऊँट, मतलब ऊँटनी के दूध में पानी की मात्रा जो है वाटर परसेंटेज वो eighty six point five percent, fat three point one percent, fat जो है यहाँ पे डिक्रीज हो रहा है, कम हो रहा है, थ्री पॉइंट वन परसेंट ही है। और lactose five point six percent, protein four percent, S zero point eight percent, T S thirteen point five percent, S N F ten point four percent. Next है एलिफेंट, हाथी, मीन्स हथनी के दूध में पानी की मात्रा sixty seven point eight percent, fat nineteen point five percent, fat content बहुत ज़्यादा पाया जाता है nineteen point five percent, lactose eight point eight percent, means मीठा भी होता है दूध, लैक्टोज की मात्रा इसमें ज़्यादा है eight point eight percent, protein three point three percent, S zero point six percent, T S thirty two point two percent, S N F twelve point seven percent. Bitch, कुतिया, कुतिया के दूध में पानी की मात्रा seventy five point five percent, fat nine point five percent, यहाँ भी फैट की मात्रा ज़्यादा है, lactose three point three percent, protein eleven point one percent, S zero point six percent, T S twenty four point five percent, S N F fifteen percent. Next है कैट, बिल्ली, बिल्ली के दूध में eighty two point one percent fat, three point four percent, sorry cat के दूध में water percentage eighty two point one percent, fat three point four percent, lactose four point nine percent, protein nine percent, S zero point six percent, T S seventeen point nine percent, S N F fourteen point five percent तक होता है। तो ये कुछ जो है एनिमल्स के मैमल्स हैं जिनके दूध के बारे में कंपोजिशन दिया हुआ है कि इतना परसेंट इनमें ये ये चीज़ें पाई जाती हैं। अब बात करते हैं, जैसे हमको वाटर पता करना है, जैसे आपका टी एस दिया हुआ है, केवल टी एस दिया हुआ है, तो उससे आप वाटर कैसे निकाल लेंगे किसी एनिमल्स का। जैसे गाय का ले लीजिए, गाय में टी एस दिया हुआ है थर्टीन पॉइंट टू परसेंट। अब hundred minus thirty thirteen point two percent अगर करते हैं, हंड्रेड माइनस तेरह दशमलव दो मीन सौ माइनस तेरह दशमलव दो आप, आप करेंगे तो आपका आ जाएगा वाटर परसेंट, कितना परसेंट पानी पाया जाता है। तो हंड्रेड माइनस तेरह दशमलव दो आप करेंगे तो ये वाटर जो यहाँ पे दे रहा है eighty six point eight percent, तो आपका वाटर आ जाएगा eighty six point eight percent. अब ऐसे ही अगर आपको एस एन एफ निकालना है, टी एस पता है और फैट पता है, तो अगर एस एन एफ नहीं पता है तो एस एन एफ जो है निकालने के लिए आप टी एस माइनस फैट कर देंगे तो एस एन एफ आ जाएगा। टी एस यहाँ पे thirty two point two percent दिया हुआ है, thirty two thirteen point two minus fat आप कर दीजिए, फैट आपका यहाँ पे दिया हुआ है फोर पॉइंट सिक्स परसेंट, तो तेरह दशमलव तेरह दशमलव दो माइनस फोर पॉइंट सिक्स आप करेंगे तो आपका जो है एस एन एफ आ जाएगा। एस एन एफ यहाँ पे एट पॉइंट सिक्स परसेंट दिया हुआ है। इसी तरह से अगर आपको एस एन एफ पता है और फैट पता है, टी एस नहीं पता है, तो आप टी एस निकाल सकते हैं फार्मूले से। तो S N F plus fat कर देंगे तो टी एस आ जाएगा। जैसे एस एन एफ यहाँ पे एट पॉइंट सिक्स है तो eight point six plus fat आप कर देंगे, फैट आपका यहाँ पे है four point six, eight point six plus four point six करेंगे तो आपका टी एस आ जाएगा। टी एस आपका यहाँ पे दिया हुआ है थर्टीन पॉइंट टू परसेंट। इस तरह से कुछ फार्मूले हैं, फार्मूले के माध्यम से आप निकाल सकते हैं। अब आगे जो है हम चलते हैं अगली स्लाइड में। Factors affecting composition of milk. Factors affecting composition of milk means दूध की संरचना को प्रभावित करने वाले कारक। कौन-कौन से कारक हैं जो कि दूध की संरचना को प्रभावित करते हैं। There is a great deal of variation in the composition of milk even with the same animal is not always the same. Among the constituents, the fat content of milk is most variable. The other constituents vary in the order protein, lactose and ice. The factors responsible for such variation in the composition are as follows. कहने का तात्पर्य ये हुआ कि दूध की संरचना में, दूध की संरचना में बहुत भिन्नता है, मीन्स वेरिएशन है। यहाँ तक कि एक ही जानवर के साथ भी यह हमेशा समान नहीं होता है। घटक के बीच दूध की वसा सामग्री मीन्स जो उसका फैट कंटेंट होता है, वसा सामग्री सबसे अधिक परिवर्तनशील होती है। मीन्स अगर कुछ होता है तो उसमें सबसे पहले आपका फैट डिस्टर्बेंस होता है। मीन्स अगर एनिमल्स बीमार होता है या कोई इसमें डिजीज आ जाती है, जैसे मैस्टाइटिस हो जाता है, तो वो सब हो जाने पे, डिजीज आ जाने पे एनिमल्स का फैट जो है वो प्रभावित होता है और फैट के साथ साथ प्रोटीन, लैक्टोज भी ये सब प्रभावित होते हैं। अन्य घटक क्रम में, जैसे अन्य घटक क्रम में क्या क्या प्रभावित होता है, प्रोटीन, लैक्टोज और ऐस में भी भिन्नता आ जाती है, वेरिएशन आ जाता है। संरचना में इस तरह के बदलाव के लिए जिम्मेदार कारक निम्नलिखित हैं। कंपोजिशन आर एज फॉलोज। वो जो बदलाव के निम्नलिखित कारक हैं वो हम नीचे बता रहे हैं। जैसे पहला हो गया आपका स्पीसीज ऑफ एनिमल, पशु की प्रजाति, कहने का तात्पर्य हुआ स्पीसीज ऑफ एनिमल, पशु की प्रजाति। अब पशु की प्रजाति के से क्या तात्पर्य है? Milk composition of different species of animal vary from each other, means जानवर, जानवरों की विभिन्न प्रजातियों की दूध संरचना एक दूसरे से भिन्न होती है। मीन्स डिफरेंट टाइप्स के जो एनिमल्स होते हैं उनके दूध की जो संरचना होती है, उनका जो कंपोजिशन होता है वो एक दूसरे से अलग होता है, भिन्न होता है। जैसे गाय में जो है फैट परसेंटेज कुछ और पाया जाता है, भैंस में कुछ और ज़्यादा होता है। और अभी हम टेबल भी आपको दिए हैं, उस टेबल में भी वेरिएशन आपको देखने को मिला है। इस तरह से हर एक एनिमल्स में जो है दूध में उनकी संरचना जो है वो भिन्न होती है। अब आगे दिया हुआ है नोट। नोट नोट मीन्स ध्यान दें कि milk is deficient in iron, copper, iodine and vitamin C. कहने का तात्पर्य ये हुआ कि दूध में आयरन, कॉपर, आयोडीन और विटामिन सी की कमी होती है। दूसरा है इन्फ्लुएंस ऑफ ब्रीड। और क्या प्रभाव डाल सकते हैं? इन्फ्लुएंस ऑफ ब्रीड, नस्ल का प्रभाव। मीन्स जो हमारी गाय या भैंस जो नस्ल है उसकी, जैसे गायों में गिर नस्ल हो गई, हरियाणा हो गई, सिंधी हो गई, ये सारी प्रजातियाँ जो अलग अलग हैं, वो कहने का तात्पर्य हुआ नस्ल का प्रभाव। <clears throat> अब <clears throat> नस्ल के प्रभाव में क्या फर्क डालते हैं? The milk of some breeds is comparatively high in fat and lactose contents than those of other breeds. Example, milk of red Sindhi cow contains higher fat than Holstein and brown Swiss.
कहने का तात्पर्य ये हुआ इन्फ्लुएंस ऑफ ब्रीड में नस्ल का प्रभाव। कुछ नस्लों का तुलनात्मक रूप से अन्य नस्लों की तुलना में वसा और लैक्टोज सामग्री में अधिक होती है। थर्ड आपका है इंडिविजुअल वेरिएशन, <clears throat> मीन्स वैयक्तिक विभिन्नता। इंडिविजुअल वेरिएशन वैयक्तिक विभिन्नता, ये भी प्रभाव डालती है। Individuality of animals is responsible for some of the variation in the composition of milk. It is partially a matter of inheritance. कहने का तात्पर्य यह हुआ कि दूध की, दूध की संरचना में कुछ भिन्नता के लिए जानवरों के व्यक्तित्व जिम्मेदार होते हैं। यह आंशिक रूप से विरासत की बात है, मीन्स जेनेटिकली कुछ होता है जो कि एनिमल्स टू एनिमल्स एक दूसरे में ईच अदर वो आता रहता है, जो उसके माता-पिता में जो गुण रहते हैं वो उसमें भी आ जाते हैं। नेक्स्ट आपका है stage of lactation. Stage of lactation means दूध निकालने का चरण। जो स्टेज ऑफ लैक्टेशन होता है दूध निकालने का चरण। दूध निकालने का चरण क्या प्रभाव डालता है कि the secretion of milk immediately after calving is known as colostrum. It may last three to six days. It contains more total solids than of normal milk. The composition of colostrum changes rapidly in subsequent milking. कहने का तात्पर्य ये हुआ, कहने का तात्पर्य ये हुआ कि शांत मतलब the secretion of milk immediately after calving, ब्याने के तुरंत बाद, मीन शांत या ब्याने के तुरंत बाद दूध का स्राव कोलेस्ट्रम या खीस के रूप में जाना जाता है। ये आप लोगों को हम बता चुके हैं और आप लोगों को पता भी है। यह तीन से छः दिनों तक रहता है। मीन्स जो कोलेस्ट्रम होता है वो तीन से छः दिनों तक रहता है या रह सकता है। इसमें सामान्य रूप से दूध की तुलना में कुल ठोस ठोस पदार्थ होते हैं। बाद में दूध देने में कोलेस्ट्रम की संरचना तेजी से बदलती है। कहने का तात्पर्य जब वो खीस जो है दूध में कन्वर्ट हो जाता है तब उसकी संरचना में भिन्नता आने लगती है। मीन्स फैट, प्रोटीन, लैक्टोज ये सब में परिवर्तन होने लगता है। नेक्स्ट आपका है।
Effect of age, effect of age, effect of age मतलब उम्र का असर। अब उम्र का प्र-, का क्या प्रभाव होता है कंपोजिशन पे, क्या असर डालता है? There is a friend tendency, there is a tendency for the fat content to rise from the first to third lactation, third to six years of age, then remains fairly constant in subsequent lactations six to ten years of age, but later with the advancing age there is slight reduction in the fat content of milk. कहने का तात्पर्य ये हुआ कि पहली, ध्यान से सुनिएगा, कि पहली से तीसरी लैक्टेशन मीन्स ब्यांत काल तक सामग्री के बढ़ने की प्रवृत्ति है। मीन्स उसका जो फैट, प्रोटीन, लैक्टोज, ये सारे इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो बढ़ने की प्रवृत्ति होती है। तीन से छः वर्ष की आयु तक, तब से छः से दस वर्ष की आयु के बाद के दूध निकालने में काफ़ी स्थिर रहती है, मीन्स कांस्टेंट रहता है, यहाँ तक बढ़ता है। उसके बाद फिर छः से दस वर्ष की आयु के बाद जो है दूध में काफ़ी स्थिरता आने लगती है। मीन्स जो जैसे फैट जो है मान लीजिए साढ़े चार परसेंट हो गया और, अ, प्रोटीन थ्री पॉइंट फाइव हो गया और एस जीरो पॉइंट सेवन परसेंट है, तो इस तरह के जो भी इंग्रेडिएंट रहते हैं उनमें क्या होता है, स्थिरता आ जाती है, कांस्टेंट हो जाते हैं। लेकिन बाद में आगे बढ़ने के साथ दूध की वसा की मात्रा में मामूली कमी होती है। मीन्स जैसे जैसे वो एज बढ़ने लगती है, आगे उम्र बढ़ने लगती है, उसमें उस समय क्या होता है कि दूध की वसा की मात्रा में मामूली थोड़ी सी कमी होने लगती है। आज बस इतना ही। अभी इसमें जो है आपके और पॉइंट्स बचे हुए हैं, इसमें लगभग पंद्रह पॉइंट्स हैं और बाकी जो पॉइंट्स बचे हैं जो प्रभाव डालते हैं उस पर चर्चा हम अगले लेक्चर में करेंगे। नमस्कार।